वक्त हो गया बिहार की पांच बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, बिहार में गृह विभाग ने चौदह हजार तीन सौ इकसठ कर्मचारियों और अफसरों को प्रमोशन का तोहफा दिया है। इनमें से 905 को इंस्पेक्टर और 4826 को दरोगा और दो हज़ार आठ सौ तिरानवे को सहायक अफसर निरीक्षक और एक हज़ार छह सौ इक्यावन को हवलदार आदि में उच्चतर प्रभार मिला है। पोस्ट के साथ साथ इन कर्मियों व पदाधिकारियों की सैलरी भी बढ़ेगी। गृह विभाग ने इसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दूसरी खबर की ओर चलते बता दें के के पाठक के शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों पर सख्ती जारी है। पिछले साल जुलाई महीने से अभी तक चौदह हजार शिक्षकों का वेतन काटा जा चुका है। वहीं स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति 60 प्रतिशत तक बढ़ी है। 5 जनवरी 2024 को निरीक्षण रिपोर्ट के अनुसार 60 प्रतिशत से अधिक बच्चों की उपस्थिति वाले स्कूलों की संख्या सड़सठ दशमलव सात प्रतिशत तक है। और तीसरी खबर की ओर चलते हुए बता दें, बिहार के पटना के फुलवारी शरीफ स्थित एक गांव में दो नाबालिग बच्चियों के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। घटना के बाद एक बच्ची की मौत हो गई है तो वहीं दूसरी बुरी तरह से घायल है, उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना की सूचना मिलने के बाद फुलवारी शरीफ थाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। घटना के बाद गांव के लोगों में मामले को लेकर भारी आक्रोश व्याप्त है। और चौथी खबर की ओर चलते बता दें, दरभंगा जिले में नवयुक्त पांच शिक्षकों द्वारा शिक्षा विभाग को दिए गए सर्टिफिकेट को विभाग ने फर्जी करार दिया है। इससे इन पांच शिक्षकों पर बर्खास्तगी की तलवार लटक रही है। इन पांचों शिक्षकों ने उत्तर प्रदेश के ग्लोबल यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट दिया था, जिसे बिहार शिक्षा विभाग ने फर्जी बताया है। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, मकर संक्रांति के अवसर पर दिल्ली स्थित बिहार भवन में विशिष्ट महानुभावों को भागलपुर कतरनी चूड़ा परोसा जाएगा। इसे लेकर बिहार भवन के आयुक्त ने भागलपुर के जिलाधिकारी को पत्र लिख तीस हजार किलो चूड़ा की मांग की है। डीएम ने जिला कृषि पदाधिकारी को चूड़ा तैयार करवा 11 जनवरी को दिल्ली भेजने का निर्देश दिया है। ऐसे ही बिहार की तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहे Public Asia News से और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।